Hello guys, I am Pradeep from WSQTech आज हम देखेंगे कि हम अपनी वेबसाइट पे Coming Soon और Maintenance Mode का अगर कोई पेज बनाना हो तो ये कैसे इंप्लिमेंट करें ये देखें Coming Soon और Maintenance Mode कब इंप्लिमेंट करते हैं माल या जाए कि आपने कोई डोमेन या होस्टिंग पर्चेज कर ली और अभी तक आपने वेबसाइट नहीं बनाई है तो आप एक Coming Soon का पेज बना के रखना चाहते हैं कि कोई यूजर अगर आपकी वेबसाइट के URL को देखता है तो उसके सामने एक Coming Soon लिखा हो आएगा या Under Construction लिखा हो आएगा Maintenance Mode का मतलब क्या होता है कि माल लो कि आपकी वेबसाइट में कुछ प्रॉब्लम आ गई या कुछ डिजाइन का इसू हो गया या कुछ भी कंटेंट का इसू हो गया तो आप उसको Maintenance Mode पे रखना चाहते हैं तो Maintenance Mode पे ये पता चल जाएगा यूजर को कि ये अभी Maintenance होरी है वेबसाइट जब आप Maintenance कर लो तो आप उसको फिर क्या कर सकते है पब्लिश कर सकते है तो आप इन दोनों के लिए ही क्या करेंगे टेंपलेट बनाएंगे और ये प्रॉसेस हम जब ओनलाइन काम करते हैं देता है कि आप इसमें दो टेंपलेट बना सकते हो कमिंग सून का और Maintenance मोलड पीज का अब देखे इसके लिए वो फ्री टेंपलेट देता है और कोई कुछ प्रो टेंपलेट देता है तो मैं फ्री टेंपलेट का यूज करूँगा आल्स को डिजाइन करूँगा तो चलिए हम इस स्टार्ट करते हैं देखे मुझे कुछ इस टाइप का डिजाइन बनाना है कमिंग सून के लिए और मैं इसको Maintenance के लिए भी यूज कर सकता हूँ या दो आप अलग-लग डिजाइन भी बना सकते हो है किरें कहला है करणाना करणा च। यहां सब्सक्राइब से इसक्राइब आपकोốc 1-5 अएक यहां पर टैंपलीट करनांव। हम वहारे करेंगे बिच्च। यहां से м 세प nor करेंध करूँजm यह मैं आपको बता देता हूं तो आपको क्या करना है यहां पर जाना है और यहां पर पेज लियाउट यह जो दिख रहा है इसमें आप आप Elemental Canvas का यूज कर लेंगे Elemental Canvas का यूज करेंगे तो पूरा का पूरा डेटा आपका हट जाएगा केवल एक पेज दिखेगा Elemental Canvas header, footer सबको हटा देता है बीच वाले section को भी हटा देता है यह पूरा एक अपना खुछ का बना के दे देता है आप यहां पर कुछ के design को क्या कर सकते है बना सकते है अब देखें यहां पर सेम है जैसे हमने one page की website में किया था यहां पर add template पर क्लिक करना है और यहां पर देखे coming soon और search करिए देखे coming soon के बहुत सारे template है यह प्रो है यह भी प्रो है यह भी प्रो है जिसके अंदर प्रो नहीं लिखा हुआ है तो मैं यही ले लेता हूं और यहां से इसको क्या करने के बाद डिजाइन आपके सामने बना हुआ आ गया अब थोड़ा डेटा चेंज कर दीजे डेटा चेंज करने का मतला में माल लोगो चेंज करना है तो मैं यहां से लोगो चेंज कर देता हूं यहां लोगो ले लिया अब इसके size को आप increase कर सकते है style में जाक तो यहां पर प्पी पेस्ट कर देता हूं अब आपको फोन नंबर चेंज करना है तो यह भी कर सकते हैं और नया डेटा और पार्ट भीकर सकते हैं और पर कमिंग सून में तो यह क्या होता है एक simple सी आडिंग होती है और paragraph होता है और यहां पर आप आप नंबर देदीए जो आप यहां पर email id क्या कर सकते हैं जस्ट एक्जाम्पल के लिए मैंने यहां पर email id दे दी info at the rate wskubetech.com अब देखे और यहां से मैंने इसको publish कर दिया अभी यह आएगा नहीं अभी वेबसाइट आप ओपन करेंगे तो यह आपके सामने नहीं आएगा क्यूंकि अभी तक मैंने बनाया इसको implement नहीं किया अब implement करने के लिए क्लिए क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ यहां से आप dashboard में जाएंगे back करके चले जाएए देखे यहां पर coming soon दिख रहा है आपके सामने यहां पर मैंने refresh किया तो आ रहा है देखे आपको क्या करना है इस coming soon को जब मैं page open करू तो यह तब आना चाहिए अब इसके लिए आपको कुछ settings करनी पड़ेगी settings कहां पर करन maintenance mode पे अब maintenance mode पे आपको क्या करना है यहां पर coming soon यूज़ करना है दो दिया है देखे coming soon दिया है और maintenance भी आ है तो आप coming soon करिए देखे coming soon में एक नीचे एक छोटी सी paragraph लिखा हुआ है कि अगर आप coming soon करते हैं तो आपका जो page है वो indexing होगा गूगल पे अगर आप maintenance पे रखेंगे तो वो उसको index नहीं कर पाएगा गूगल पे मतलब search engine उसको index नहीं कर पाएगा तो आप देखे coming soon में आपकी website search हो सकती है और maintenance mode में आपकी website क्या होगी search नहीं होगी coming soon who can access जो login है वो आपके website को access कर सकता है और choose template जो हमने बनाया था देखे यह आगया coming soon और यहां से आप इसको क्या कर देंगे save कर देंगे save करने के बाद आप website को open करेंगे website को open करने के बाद अभी आपकी website दिखेगी क्यों दिखेगी कि मैं already login हो मतलब वहां पर क्या था कि जब आप login होगे तो आपकी website आपके सामने क्या होने वाली है डिस्प्ले होने वाली अगर आप login नहीं हो तो आपको coming soon का template दिखेगा जो हमने बनाया है तो इसके लिए करूँगा वापर refresh करूँगा देखेगे refresh करने के बाद आपके पास coming soon का पुरा template देखेगा आ रहा है अब यह design जो फ्री में दे रहा था वो मैंने यहापर क्या क्या है implement किया है अगर आप paid version का करोगे तो आपके सामने counter भी लागा सकते हो आप यहां पे देखेगे मैं यह यहां पर elemental plugin का यूज कर रहा हूँ मैं किसी और plugin का यूज करके आपके सामने counter से भरा हुआ design बना सकता हूँ वह भी प्रोसेस आपको बना के दिखाऊंगा अभी मैं बता रहा हूँ कि simple up coming soon template कैसे implement करेंगे अब देखिए अगर मैं यहां पर क्या करता हूँ इसको login कर लेता हूँ login करने के बाद यह हट जाएगा अब एक maintenance mode के लिए भी क्या करेंगे template बना लीजिए मैंने dashboard open कर दिया आपको maintenance mode के लिए अगर template बनाना तो फिर कहां पर जाना है आपको यहीं पर templates के अंदर add new यहां पर लिख जीए maintenance mode, create template, select यहां पर कर लीजिए page यहां पर settings में जाएंगे settings में जाके यहां से क्या करेंगे canvas आप यहां पर क्या करेंगे यहां से आप सर्ट कर लीजिए जैसे मैं यहां पर maintenance mode के बहुत सारे इसमें mostly एक ये ये दिख रहा है mostly एक या दो देखिए इन दोनों को आप क्या कर सकते है implement कर सकते है तो मैं उपर वाले को यहां से क्या कर देता हूं या नीचे वाले को यहां से क्या insert कर देता हूं देखें यहां पर आगे under construction लिखा हुआ गया और ये जो भी paragraph है और यह आप information क्या कर सकते हैं चेंज कर सकते हैं यह पूरा का पूरा मत्तल्ब चेंज़ेबल है पस मैं तो आपको बता रहा हूं कि आप एक design कैसे बनाएंगे और यहां से maintenance mode पर जाना है अभी जो coming soon है और यहां से क्या करेंगे जो हमने template बनाया था maintenance mode और यहां से save देखिए उपर लिखा हुआ भी आ रहा है कि आपकी जो website हो किस पर maintenance mode पर है और आप यहां से logout करने के बाद नहीं अभी देखेंगे तो अभी देखिए होगा क्या मैं आपको बता देता हूं अभी के process में आपको अपनी website दिख जाएगी क्यों दिख जाएगी क्योंकि आप अभी admin से login हो अगर आप admin से login नहीं होगे अगर नॉर्मल यूजर तो क्या होता है जो जब आपकी website को देखता है तो वह login तो होता नहीं है तो उसको क्या होता है आपको जो भी आपने maintenance mode वाला page रखा है तो maintenance mode का दिख जाएगा अगर website में जाके refresh करूंगा refresh करते ही होगा क्या process आपके सामने maintenance mode वाला जो भी आपने page वाला है तो आपके सामने क्या हो जाएगा डिस्प्ले हो जाएगा अब मैंने content नहीं किया आप content यहां से कर सकते हैं चींज कर सकते हैं वह आप अपने recording इसको implement कर सकता है तो मैंने तो बताया है कि आप coming soon का page और maintenance mode का page कैसे बढ़ाएंगे उसको select कैसे करेंगे जब आप website पे जाएंगे तो इसको display कैसे करेंगे जब आप login रहेंगे अगर आपको login user को भी बंद करना है तो आप वहां से जाके option में select कर सकते हैं कि login user भी इसको ना देख पाए मतलब अपनी website को ना process था अभी के process पर हमने maintenance mode का page और coming soon का page बनाया और उसको implement करके देखा थैंक्यू सो मस्काइज